नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूँगा कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी के साथ साथ उसके टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में, क्योंकि कुछ कंपनीज में एक अच्छा खासा बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिला है, मतलब एक शानदार सा टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स बना है जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। आ, सिर्फ सिर्फ ऐसे एजुकेशन पर्पस में, कोई भी टिप्स देने का यहाँ पे मेरा कोई काम नहीं है, मैं कोई टिप्स नहीं देता हूँ। मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि आप पहले सीखिए, काम करिए, तभी आपको किसी के हेल्प का और किसी के सहारा का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए, और टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया वो भी कर सकते हैं, नीचे सारे लिंक्स अवेलेबल है। सबसे पहले मैं जिस कंपनी के बारे में बात करूँ उसका नाम है IDFC FIRST BANK। देखिए IDFC FIRST BANK आप सभी जानते हैं, ये पेनी स्टॉक पहले भी था, आज भी पेनी स्टॉक है, मगर एक चीज़ दिखा दूँ कि कंपनी जिस लेवल से अभी करंट जो सिनेरियो है यहाँ तक दिखा दूँ, जो जर्नी है, आपका फंड टू एक्स कर दिया, मतलब आपका फंड डबल कर दिया। तो डबल के चलते हुए मैं इस कंपनी के ऊपर काम नहीं करता हूँ। मेरा काम इस कंपनी के ऊपर स्विंग ट्रेडिंग के ऊपर है। मैं इस कंपनी के ऊपर एज ए लॉन्ग टर्म के लिए निवेश नहीं करके रखा हूँ। तो कौन सा लेवल में स्विंग ट्रेडिंग्स बना मैं मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले देखिए कंपनी का परफॉर्मेंस, अगर कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है तभी मैं उस कंपनी के ऊपर टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स देखता हूँ। अगर कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है तो टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स देखकर कुछ फ़ायदा नहीं है। वहाँ पे अगर शेयर भागता भी रहा है तो सोच लीजिएगा वो ऑपरेटर गेम है, ऑपरेटर इसको ख़राब सिचुएशन में भी उसको ऊपर लेके जा रहा है, उसको जब प्रॉफिट हो जाएगा वो एग्जिट करेंगे और आप फंस जाएंगे। तो ये सारे चीज़ आपको सोच कर समझ कर काम करना पड़ेगा। तो सिक्सटी थाउजेंड करोड़ के आसपास मार्केट कैप है, पी रेशियो एकदम रीजनेबल है, और R O C R O E में देखा जाए तो आर ओ आर ओ ई जो बैंकिंग सेक्टर सेक्टर में देखना चाहिए वहाँ पे एवरेज के आसपास है। इंडस्ट्रीज पी रेशियो थर्टीन है और एनुअली इनकम दो हज़ार चार सौ करोड़ के आसपास है। डेप्थ बहुत ज़्यादा है, करीबन सेवन पॉइंट एट जीरो। अभी इसी डेप्थ के बारे में बात करूँ तो पहले कितना डेप्थ था, ninety thousand, one lakh, one lakh forty thousand, one lakh twenty two thousand, one lakh thirty four thousand, उससे बढ़ते बढ़ते इस बार कितना हुआ, दो लाख करोड़। तो यहाँ पे क्वेश्चन आएगा कि दो लाख करोड़ का कर्जा है तो कंपनी तो खराब हो गया। ऐसे मत सोचिए, क्योंकि कंपनी एक फाइनेंस कंपनी, मतलब एक बैंकिंग और फाइनेंस कंपनी है। उस हिसाब से देखा जाए जो जो बैंक ज़्यादा लोन लेंगे तो उस बैंक को अच्छा माना जाता है। अभी कहेंगे सर लोन लेना ये क्या अच्छी बात है? बिल्कुल नहीं। आपको ये देखना है कि लोन लेने के बाद वो एनपीए को कितना कंट्रोल में रखा, उसके साथ साथ कंपनी कितना प्रॉफिट किया। अगर यही चीज़ मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ तो एनपीए का डेटा देखने के लिए आपको इस आ, डेटा के ऊपर जाना पड़ेगा, और उसके बाद आप ही आपको मैं डेटा चलो दिखा ही देता हूँ किस तरीके से एनपीए को कंपनी कंट्रोल किया। अगर इस चीज़ को ध्यान से देखेंगे तो करंट जो एनपीए का जो परसेंटेज है, वो एनपीए का जो परसेंटेज यहाँ पे देखने को मिला अभी कितना है, ध्यान से इस चीज़ को देखना, पॉइंट सेवन जीरो के आसपास, जो पिछले क्वार्टर्स में कितना था पॉइंट एट सिक्स के आसपास, और पिछले सालों में कितना था point point three zero percent के आसपास। तो इसका मतलब कंपनी का जो परसेंटेज है, कंपनी का जो परसेंटेज है वो परसेंटेज वाइज कंपनी में एक अच्छा खासा एनपीए को कम किया और यही कारण की वजह से स्टॉक के ऊपर एक मैसिव जंप देखने को मिला है। देखिए सारे पैरामीटर्स मैं आपको इसीलिए दिखाता हूँ क्योंकि आपको पता चले कि एक्चुअली शेयर में सही में आ, अच्छा कुछ काम हो रहा है जिसके वजह से भाग रहा है कि ऐसे ही कि ऑपरेटर उसको ऊपर लेके जा रहा है। तो मेरे हिसाब से कंपनी कर्जा जो लिया उसका मान भी रखा और कंपनी प्रॉफिट भी कर्जे को मिटाने के बाद प्रॉफिट भी अच्छा खासा किया, क्योंकि कंपनी के जो प्रॉफिट कर्जा लिया उस हिसाब से कंपनी की इस बार हाईएस्ट इंटरेस्ट पे करना पड़ा और हाईएस्ट इंटरेस्ट पे करने के बाद भी कंपनी इस बार हाईएस्ट प्रॉफिट जनरेट किया। पिछले सालों की तुलना से कंपनी डबल के आसपास प्रॉफिट जनरेट किया। तो ये सारे पॉइंट कंपनी के पॉजिटिविटी को मेंशन करता है। तो रही बात इन्वेस्टर के, देखिए एफ I S ने क्या किया, जो 11% होल्ड करते थे वो आज 20% तक होल्डिंग लेके आए। इसका मतलब एफ I S ने होल्डिंग्स को बढ़ा दिया। क्यों ना बढ़ाए, अपकमिंग ईयर्स में इकोनॉमी के लिए इंडिया बहुत तेज़ी से ग्रोथ करेगा और उस ग्रोथ में हर बाहर की जो इंस्टीट्यूशन है वो यही चाहेंगे कि इंडिया के आ, इस ग्रोथ में शामिल हो और अच्छा खासा प्रॉफिट भी कमाए। ऑब्वियसली इस कंपनी के ऊपर मैं आ, बहुत पहले से ही बहुत बार ट्रेड्स भी ले चुका हूँ और एक टाइम मैंने आ, थोड़ा सा क्वांटिटी होल्ड होल्ड के ऊपर रखा भी था और उसको मैं मैंने बेच दिया। उसके पीछे कारण भी है, मैं यहाँ पे डिस्कशन नहीं करूँगा। आ, तो इस कंपनी के जो अभी डीएस के ऊपर होल्डिंग है वो थोड़ा सा कम हुआ है। गवर्नमेंट के पास भी होल्डिंग्स है और पब्लिक के पास भी होल्डिंग्स है और प्रोमोटर के पास भी हिस्सेदारी देखने को मिला। तो ओवरऑल इस कंपनी के जो परफॉर्मेंस है वो आप देखेंगे तो फरवरी मंथ में अच्छा खासा सेल अप किया गया। March month, April month, May month, इस तीनों मंथ में अच्छा खासा बाई किया गया। जून मंथ में फिर से सेल और जुलाई मंथ में फिर से बाई। तो यहाँ पे एक बाई सेल बाई सेल का नजरिया देखने को मिला। अभी IDFC जो फर्स्ट बैंक है इसका चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो मैंने आपको कुछ इस तरीके से टेक्निकली चार्ट पैटर्न मेंशन किया था। पहले क्या बना, एक कप बना, उसके बाद एक हैंडल बना और बहुत सारे लोगों को यही कंफ्यूजन है कि सर कप जो आपने बनाया उस उतना ही बड़ा तो हैंडल हो गया, क्या ये ट्रेड सही में होगा? अब मेरे हिसाब से तो बिल्कुल सही है, क्योंकि जो कप बना और उसके बाद जो हैंडल बना, हैंडल देखना है कि कप के नीचे ना आ जाए, कप के जो बॉटम है उसके नीचे अगर आ जाते तो इस पैटर्न को मैं कैंसिल कर देता। तो कप के नीचे नहीं आया और यहाँ पे शानदार तरीके से ब्रेकआउट भी हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद देखिए कितना शानदार से एक मोमेंटम देखने को मिला।
अगर यहाँ पे टारगेट निकल के आए तो एक सौ बीस रुपीज़ का टारगेट यहाँ पे बनेगा और एक सौ बीस रुपीज़ का टारगेट मतलब 74%। अगर इस टारगेट एक साल में, मेरे हिसाब से तो एक साल में हो जाएगा, अगर ना भी हो, अगर दो साल में भी टारगेट मिले तो भी मुझे thirty four, thirty five percent के ऊपर टारगेट मिलेगा। तो एवरेज टारगेट मुझे 35% तक मिलेगा। तो मैं फिलहाल के लिए इंतजार कर रहा हूँ टारगेट का, देखा जाएगा क्या होने वाला है। तो बाकी आप, आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है एफएल इंडिया लिमिटेड। देखिए एफएल इंडिया लिमिटेड एक ऐसी कंपनी है जिसके बारे में मैं बहुत बार आपके साथ चर्चा किया हूँ और इस चर्चे के बारे में बात करूँ तो मार्केट कैप कितना है, चौदह हज़ार करोड़ के आसपास। और इस कंपनी के जो पी रेशियो है मुझे आ, मतलब ज़्यादा हाई लगा और आर ओ सी आर ओ ई देखिए ठीक ठाक है। पी रेशियो के बारे में बात करूँ तो कंपनी का एवरेज पी रेशियो एक टाइम कंपनी का एक टाइम पी रेशियो था 160 के आसपास और आज कितना है, सिर्फ 60 के आसपास। तो पाँच साल की जो एवरेज है, इस एवरेज को मैं आपको निकल के दूँ तो 69 अराउंड आप 70% के आसपास बोल सकते हैं। तो 60 से 70 ये यहाँ पे जो जर्नी है तो कंपनी देखा जाए तो एक अंडर वैल्यूड कंपनी चल रहा है, क्योंकि कंपनी के करंट पी रेशियो कंपनी के एवरेज पी रेशियो से बहुत कम है। कंपनी की जो बाकी परफॉर्मेंस है, जैसे आप देखेंगे कंपनी डेट फ्री है और कंपनी अच्छा खासा गुड प्रॉफिट को जनरेट करते हैं। पाँच साल में 54% का प्रॉफिट जनरेट किया। आर ओ आर ओ ई तीन साल में 24% के आसपास ट्रैक रिकॉर्ड दिखाया। तो सारे पॉइंट्स यहाँ पे पॉजिटिव में है और कुछ पॉइंट्स नेगेटिव है, जैसे टेन टाइम्स के ऊपर कंपनी ट्रेड कर रहे हैं बुक वैल्यू के। तो ये तो होता ही रहता है। अगर आप टेन दस कंपनी देखेंगे तो उनमें से एक कंपनी शायद आपको आ, मतलब बुक वैल्यू के नीचे ट्रेड देखने को मिलेगा, बाकी सारे कंपनी से आपको बुक वैल्यू के बहुत ऊपर ट्रेड देखने को मिलेगा। तो आप देखेंगे तो कंपनी जो रिपोर्टेड यहाँ पे पेश किया है प्रॉफिट्स का, तो उसमें नॉट पेइंग आउट डिविडेंड, मतलब कंपनी कोई भी डिविडेंड पे आउट नहीं किया, प्रॉफिट तो किया मगर कोई भी डिविडेंड नहीं दिया। टैक्स रेट जो स्कीम्स है उसमें लो हुआ, उसके साथ प्रोमोटर का जो होल्डिंग्स है वहाँ पे 8.49% का होल्डिंग प्रोमोटर ने तीन साल में बेचा। तो ये कुछ वीकनेस पॉइंट्स भी यहाँ पे डिस्कस किया गया है। अभी क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात करूँ तो कंपनी इस बार हाईएस्ट सेल्स किए, एक्सपेंस को भी कंट्रोल किया और उसके बाद हाईएस्ट प्रॉफिट भी जनरेट किया। 55 करोड़ से बन चुके 66 करोड़। तो ओवरऑल कंपनी का परफॉर्मेंस हर दिशा से पॉजिटिव में है। बैलेंस शीट में दो चीज़ मुझे अच्छा लगा, रिजर्व बढ़ता गया, एक कर्जा कम हुआ और कंपनी का फिक्स एसेट भी बढ़ता चला गया। कंपनी इस बार कोई भी पैसा प्रोसेसिंग में नहीं लगा के रखे हैं, तो इसका मतलब इसका फिक्स एसेट नेक्स्ट ईयर में मतलब ज़्यादा बढ़ेंगे नहीं, उसी के उसी देखने को, मतलब जितना प्राइस है उतना ही देखने को मिलेगा। अभी इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो promoter, F I S, D S, public, हर किसी के पास इन्वेस्टमेंट देखने को मिला है। तो एक चीज़ आप ध्यान देना, इस कंपनी के ऊपर जो म्यूचुअल फंड की राय है वो कंटिन्यूसली क्या करते जा रहे हैं, बाई करते जा रहे हैं। फिर अप्रैल मंथ में कुछ स्टेक बेचा था, उसके बाद कंटिन्यूसली उसके ऊपर बाई किया जा रहा है। अभी बाई क्यों किया जा रहा है? देखिए कंपनी इसके ऊपर बाई इसीलिए किया जा रहा है क्योंकि देखिए कंपनी हायर लेवल से लगातार करेक्शन होने के बाद एक बार बार एक रेजिस्टेंस को उन्होंने क्या किया, फेस किया। इस रेजिस्टेंस को बार बार वो फेस किया और मैंने आपको ये भी बताया कि रेजिस्टेंस अगर ब्रेक करेगा तो मैं एंट्री लूँगा। तो यहाँ पे एक्चुअली रेजिस्टेंस ब्रेक किया और मैंने यहाँ पे एंट्री नहीं ले पाया क्योंकि उस टाइम थोड़ा सा मैं बिजी था और इस स्टॉक के ऊपर मैंने देखना ही भूल गया और जब मैंने देखा तब यहाँ पे तक आ गया था, तो मैंने एंट्री नहीं लिया। तो मैं इंतज़ार कर रहा था कब एंट्री मिलेगा, तो देखा मैंने यहाँ पे एक शोल्डर, डबल शोल्डर, उसके बाद हेड, उसके बाद डबल शोल्डर बना। यहाँ पे एक ब्रेकआउट लेवल देखने को मिला और ब्रेकआउट का कंफर्मेशन मुझे चाहिए, इसके ऊपर कोई क्लोजिंग चाहिए, तभी मैं एंट्री लूँगा और मेरा टारगेट निकल के आएगा 21% के आसपास, अराउंड आप बोल सकते हैं 1342 के आसपास यहाँ पे टारगेट बन के आएगा। तो मैं इंतजार कर रहा हूँ इस लेवल को ब्रेक करने का। तो ब्रेक जब करेगा तो मैं ज़रूर इसके ऊपर कोई डिसीजन लूँगा और आपको मैं टेलीग्राम में भी मेंशन कर दूंगा, जाकर टेलीग्राम को ज्वाइन करिए जहाँ पे आपको पहले से ही अपडेट मिल जाएगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ तो उसके नाम है OLECTRA GREENTECH लिमिटेड। देखिए OLECTRA GREENTECH लिमिटेड एक ऐसे कंपनी से जहाँ पे आ, सारे के सारे जो ईवीज कंपनी है, सारे के सारे जितने सारे ईवीज कंपनी है उसके साथ कंपनी एक आ, मतलब कंपटीटर के हिसाब से काम कर रहा है। तो OLECTRA GREENTECH सिर्फ के सिर्फ बस बनाते हैं और देखा जाए इस कंपनी की इलेक्ट्रिक बस बनाने में 82% रेवेन्यू जनरेट होते हैं। उसके साथ कंपनी का और एक बिजनेस है, वो है इंसुलेटर का। तो इलेक्ट्रिक जो इंसुलेटर्स है उसको भी कंपनी बनाते हैं। आप देखेंगे तो इलेक्ट्रिक बिजनेस के ऊपर भी सॉरी इलेक्ट्रिक बसेस के ऊपर भी कंपनी का बिजनेस चलता है, जो एक इंसुलेटर्स बनाते हैं। तो कंपनी के जो परफॉर्मेंस है मुझे आ, कुछ वीकनेस लगा, जहाँ पे सबसे पहले दिखा दूँ तो कंपनी का पी रेशियो, कंपनी का पी रेशियो एक 146 है। इसका मतलब कंपनी का पी रेशियो आज बहुत हाई है। आप कहेंगे सर एक टाइम तो कंपनी का पी रेशियो 370 तक चला गया था, तब भी शेयर भाग रहा था, तो आज आप बता क्यों बता रहे हैं कि पी रेशियो इतना हाई है? देखिए मेरे हिसाब से शेयर भागना आ, वो अलग बात है और पी रेशियो अलग बात है। क्योंकि देखिए कोई भी कंपनी का पी रेशियो तो बहुत बहुत कंपनी के पी रेशियो में नेगेटिव में देखता हूँ और मैं देखता हूँ वो कंपनी रॉकेट की तरह भाग रहा है, क्या वो कंपनी अच्छा हो गया? ऐसे बिल्कुल नहीं। पी रेशियो और शेयर का भागना दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। शेयर को भागना मतलब भगाए जाते हैं, बड़े बड़े ऑपरेटर उसको ऊपर लेके जाते हैं, उसके बाद पंप्स एंड डंप खेलते हैं, तो इसमें रिटेल पब्लिक ही पूरा का पूरा बर्बाद हो जाते हैं। और अच्छे कंपनी अगर सही में कंपनी का हाई वैल्यूएशन लेकर, कंपनी का ठीक ठाक अंडर वैल्यूड लेकर कंपनी काम कर रहा है, तो उस कंपनी में आज नहीं तो कल वो परफॉर्मेंस अच्छा दिखेगा। तो कंपनी के जो एनुअली इनकम है वो 66 करोड़ के आसपास है। कर्जा कम है, कंपनी के हाथ में जो पैसा है वो कर्जा नेगेटिव है, इसका मतलब पैसे को रीयूज किया गया। अभी कहाँ पे यूज किया गया आप ध्यान से देखना। कंपनी इस बार अच्छा खासा कर्जा भी लिया और आज तक की हाईएस्ट कर्जा कंपनी लिया, 134 करोड़ का कर्जा लिया। अभी इतना कर्जा क्यों ले लिया कंपनी ने, आज तक कर्जा नहीं लिया था, कर्जा इतना क्यों लिया गया, उसके पीछे कारण भी है। उसके पीछे कारण कौन सा है, देखिए कंपनी को आज तक जितना प्रोजेक्ट मिला था उससे डबल के भी ज़्यादा कंपनी का प्रोजेक्ट मिला, 630 करोड़ के आसपास प्रोजेक्ट मिला। और इस प्रोजेक्ट मिलने के कारण, इस प्रोजेक्ट मिलने के कारण कंपनी ज़्यादा कर्जा ले लिया। तो रही बात कंपनी के परफॉर्मेंस का, तो मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि म्यूचुअल फंड वाले ने क्या कर रहा है, अभी देखिए कंटिन्यूसली बाय कर रहा है, इसके ऊपर अभी भी बाय किया जा रहा है। और बाय क्यों किया जा रहा है उसके पीछे कारण भी मैं आपको बताऊंगा। तो उसमें कारण कहाँ पे है, चार्ट पैटर्न्स में ध्यान से देखिएगा। कंपनी बहुत नीचे से कंपनी एक लॉन्ग जर्नी किया और उसके बाद मैंने आपको यहाँ पे टेड मेंशन किया था, इस लेवल को ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ तक जाएगा। उसके बाद ये भी बताया था कि इस लेवल को अगर ब्रेकआउट करे तो मैं फिर से एंट्री लूँगा, यहाँ पे एंट्री लिया और यहाँ पे एग्जिट किया। और यहाँ पे मैं आपको ये भी बताया था कि फोमो बाइंग मत करिए, क्योंकि कंटिन्यूसली जब जर्नी होता है तो कभी ना कभी वो करेक्शन होगा, क्योंकि इसको हायर लेवल में कोई भी सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं बना था, तो कभी ना कभी वो प्रॉफिट बुकिंग होगा और अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग हुआ। अभी देखिए फिर से वही जो रेंज है उस रेंज को ब्रेकआउट किया और ब्रेकआउट करने के बाद ऊपर गया, यहाँ पे होल्ड कर रहा है, इसको ब्रेकआउट करेगा तो फिर से ऊपर जाएगा और इस लेवल को वो टेस्ट करेगा। इस लेवल को टेस्ट करने के अगर डायरेक्टली ब्रेकआउट करे और उसके बाद आप सोच रहे हैं कि एंट्री ले लूँ, बिल्कुल नहीं। डायरेक्ट ब्रेकआउट करने के बाद उसको एक बार रिट्रेसमेंट करने दीजिए, फिर से वही रेजिस्टेंस को वो सपोर्ट बनाएगा, उसके बाद अगर ब्रेकआउट करे तो सोचना एक बड़ा मोमेंटम यहाँ पे दिखेगा। तो फिलहाल के लिए आ, इस कंपनी के ऊपर मैंने तो कुछ एंट्री नहीं लिया, मैं इंतजार कर रहा हूँ इस हायर लेवल तक, उसके बाद कुछ डिसीजन जरूर लूँगा। तो आपका क्या राय है मुझे जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी जिसका नाम है लंसर कंटेनर्स लिमिटेड, तो इस कंपनी के बारे में बात करूँ तो एक कंटेनर बिजनेस करने वाला कंपनी है। तो कंपनी ने धमाका परफॉर्मेंस दिया, कंपनी का प्राइस था करीबन 122 के आसपास, वहाँ से 240 तक गया, तो ऑलमोस्ट फंड 2x company कर दिया। और इस 2x करने के कारण कंपनी ने एक बड़ा अनाउंसमेंट भी किया। वो अनाउंसमेंट है कंपनी का BONUS का। तो कंपनी ट्वेंटी सेकेंड सितंबर में हर एक शेयर में आपको दो शेयर BONUS के हिसाब से मिलने वाले देने वाले हैं। तो एक प्लस पॉइंट यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा और इस एक्स्ट्रा बेनिफिट के चक्कर में डायरेक्टली निवेश मत कर दीजिए, आप स्टडी करिए उसके बाद काम करिए। तो I hope I hope video आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, धन्यवाद।